नमस्कार, मैं हूँ कुमार गजेंद्र, JANPATH ऑन द स्पॉट में आपका स्वागत है। संसद पर जिस तरीके से हमला हुआ, जी हाँ, ये हमला बहुत घातक था। इसमें जो सबसे पहले जो टेररिस्ट जो लिंक निकल के सामने आया वो ये आया जिसने खुफिया एजेंसियों को, सुरक्षा एजेंसियों को चौंका दिया था। वो ये था कि हमले से 10 दिन पहले ही जो आतंकवादी है, खालिस्तानी आतंकवादी जो है गुरपतवंत सिंह पन्नू, उसने जो संसद की बरसी पर, संसद की हमले की बरसी पर हमला करने की जो धमकी दी थी, वो लिंक सामने आ रहा था। इसे लेके सुरक्षा एजेंसियाँ जिस तरीके से सख्ते में आ गई हमले के बाद, वो बहुत ज्यादा चौंकाने वाला था, क्योंकि इंटेलिजेंस इसमें जिस तरीके से जिस तरीके से संसद की सुरक्षा कर्मी इसमें फेल हुए, उसी तरीके से हमारा इंटेलिजेंस भी कहीं ना कहीं फेल नजर आया। ये भी ऐसे वक्त पर जब इजराइल जैसे देश की जो सबसे खतरनाक खुफिया एजेंसी थी मोसाद, उस पर सवाल उठ रहे थे, तो मामला बहुत बड़ा था। अब इस मामले के होने के बाद जिस तरीके से सुरक्षा एजेंसियाँ इसके पूरे लिंक खंगालने में जुटी हुई हैं, वो सचमुच बहुत ज्यादा चौंकाने वाला, बहुत ज्यादा सेंसिटिव तरीका है उनका। और अब, अब काफी काफी निष्कर्ष पर जो सुरक्षा एजेंसियाँ पहुँच चुकी है। संसद की सुरक्षा में सेंध लगाने का षड्यंत्र आरोपियों ने छह व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए रचा था। ये मामला सामने आया जाँच में। छह ग्रुप बनाए गए थे जिनके जरिए इस पूरे मामले का षड्यंत्र रचा गया था। आ, ये जो ये जो ग्रुप थे ये भगत सिंह और चंद्रशेखर आजाद के नाम से बनाए गए थे। इनके जरिए सभी एक दूसरे के संपर्क में थे और हंगामा करने के लिए संसद भवन की सुरक्षा में सेंध लगाने की योजना बनाई थी। करीब डेढ़ साल पहले, ये सब बता रहे हैं आरोपी के करीब डेढ़ साल पहले फेसबुक के जरिए सभी लोग आपस में संपर्क में आए थे, लेकिन ये जो दलील है आरोपियों की, ये स्पेशल सेल को हजम नहीं हो रही है, क्योंकि ये बहुत पुराने लिंक इनके सामने आ रहे हैं और ये सारी चीजें इतनी आसान नहीं है जितनी आरोपी बताने की कोशिश कर रहे हैं। संसद के अं-, और अंदर और बाहर का वीडियो भी वीडियो भी साझा किया गया था। यानी कि जिस वक्त ये कार्रवाई की जा रही थी वो उस वक्त संसद के जो जाँच एजेंसियों का मानना है कि इस संसद, इस साजिश में कुछ बड़े नाम भी शामिल हो सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके से वीडियो बनाए गए, बाहर का भी बनाया गया, अंदर का भी बनवाए गए और ये सब साझा किए जा रहे थे, उससे लगता है कि इस पूरे मामले में कई बड़े नाम भी शामिल थे जो बहुत जल्दी सामने आ सकते हैं।
आ सकते हैं जाँच के दौरान। तो ये ये सारी चीजें जिस तरीके से चल रही थी, ये ये अभी जाँच का विषय ही था, लेकिन जिस तरीके से ये सारी चीजें सामने आई हैं वो बहुत चौंकाने वाली हैं और वो ये दर्शाती हैं कि कोई भी नया अपराधी या नए जो लड़के हैं या जो नए जो लोग हैं वो इस तरीके का कुकृत्य को अंजाम नहीं दे सकते इतनी आसानी से। तो ये व्हाट्सएप ग्रुप जो ये जो ग्रुप आरोपियों ने बनाए थे, छह ग्रुप जो बना रखे थे व्हाट्सएप ग्रुप, इन्हीं में ये संसद के अंदर के और बाहर के सभी वीडियो अपलोड किए गए थे। ये भी जाँच के दौरान सामने आया है। जो इसके अलावा कुछ फिल्मों की क्लिप भी साझा की गई थी। स्पेशल सेल की एक बड़ी टीम सिर्फ आरोपियों के इंटरनेट मीडिया अकाउंट्स को खंगालने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। एक बड़ी टीम इसमें इस सारे मामले में लगाई गई है। इसके अलावा सिग्नल ऐप का इस्तेमाल किया गया इन लोगों ने, जो दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने सेल ने मेटा कंपनी के अधीन मैसेंजर ऐप व्हाट्सएप से आरोपियों के सभी ग्रुपों का डेटा मांगा है। हर ग्रुप के सदस्य की संख्या, उनके नंबर और उनके बीच की गई चैट आदि की जानकारी जल्द मुहैया कराने के लिए कहा गया है। जाँच एजेंसी को किसी निष्कर्ष तक पहुँचने के लिए देरी हो रही है, क्योंकि क्योंकि अब तक उन्हें किसी भी आरोपी का मोबाइल फोन नहीं मिला है। यानी कि साजिश का प्रवर्तन निदेश जो पूरा मामला था वो पता ना चले, इसके लिए इनके मोबाइल तोड़ दिए गए। इसके लिए आपस में बातचीत के जो लिए जो सिग्नल का ऐप का इस्तेमाल किया गया था उस पर भी जाँच कर रही है। सबसे बड़ी जो चौंकाने वाली बात यह है कि ये इनका जो लिंक है वो मैसूर से होते हुए कर्नाटक में पहुँच चुका है। कर्नाटक आपको याद होगा, कर्नाटक क्या है? कर्नाटक वही जगह है जहाँ से इंडियन मुजाहिद जो जिसने सिलसिलेवार पूरे पूरे देश के अंदर सी, सीरियल बम धमाकों को अंजाम दिया था इंडियन मुजाहिदीन ने, जिसके आतिफ अमीन को एनकाउंटर में बाटला हाउस के अंदर स्पेशल सेल ने मार गिराया था, वही टेररिस्ट ग्रुप भी कर्नाटक में पहुँचा था और कर्नाटक से काफी मजबूत हुआ था, कर्नाटक में पोषित हुआ था यही इंडियन मुजाहिदीन। तो ये जो जाँच है, इन ये जो संसद पे हमले के आरोपियों की जो जाँच है, ये भी मैसूर में कर्नाटक तक जा पहुँची है। इसके अलावा असल में एंड टू एंड इंक्रिएशन की वजह से सिग्नल ऐप का डेटा उपलब्ध नहीं होता है। सिग्नल ऐप की कंपनी का दावा है कि डेटा उनके पास होता ही नहीं है। पुलिस की जाँच में यह भी सामने आया कि एक साल पहले कर्नाटक के मैसूर में पहली मुलाकात इन लोगों की कई अन्य अन्य जगहों पर हुई थी। इनकी बैठकें भी होती रही लगातार।
लखनऊ के रहने वाले ई रिक्शा चालक आरोपी जो है सागर शर्मा की मैसूर की यात्रा का खर्च मनोरंजन गौड़ ने उठाने की बात कबूल की है। जाँच एजेंसी की माने तो आरोपियों की संसद भवन के अंदर पर्चे फेंक कर शहीद भगत सिंह के तरीके को दोहराने की योजना भी थी। इस बात का पूछताछ में पता चला है इन आरोपियों से जब इनको रिमांड पे लिया गया है, हालाँकि इनकी रिमांड are और बढ़ा दी गई है, तो ये बाकायदा ये सारी चीजें सामने आ रही हैं। आरोपियों के मोबाइल नंबरों के जो सिम कार्ड थे उन्हें फिर से कंपनी को कहा गया है उन सिम कार्ड को जारी करने के लिए। संसद भवन में 13 दिसंबर को कलर स्मोक क्रैकर का धुआँ छोड़ने के बाद कथित मास्टरमाइंड ललित झा ने आरोपी सागर शर्मा, मनोरंजन गौर, अनमोल शिंदे और नीलम आजाद के मोबाइल फोन राजस्थान के नागौर स्थित एक होटल के पास जलाने का दावा किया है और ये मोबाइलों के जो बचे हुए अवशेष हैं ये स्पेशल सेल ने बरामद कर लिए हैं। इसके अलावा इसके अलावा इन्होंने जो इन चारों आरोपियों के मोबाइल नंबरों के जो सिम कार्ड हैं उन्हें भी फिर से जारी करने की कोशिश की जा रही है, यानी कि स्पेशल सेल उन सिम कार्डों को दोबारा जारी करवाने की कोशिश कर रही है। संसद भवन में इसका रिक्रिएशन भी किया गया है। इसके लिए बाकायदा पूरी जो सीआरपीएफ के महानिदेशक अनीस दयाल सिंह की अध्यक्षता वाली जाँच समिति ने शनिवार को इसमें रिक्रिएशन किया पूरे मामले में और बाकायदा इसमें जो सुरक्षा में लगे कर्मियों के बयान भी एक एक करके अभी दर्ज किए जाने बाकी हैं और ये सारी चीजें अभी चल रही हैं, ऑन ट्रायल हैं। यानी कि स्पेशल सेल की जो हमारी सूचना, हमारे सूत्र जो सूचना बता रहे हैं, दे रहे हैं, स्पेशल सेल की 50 से अधिक टीमें इस पूरे मामले के लिए देश भर में जाँच पड़ताल कर रही हैं। जो ललित झा है उसका कनेक्शन पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल से भी सामने आ रहा है और बाकायदा वो वहाँ के एक टीएमसी एमएलए के साथ दिखाई दिए, जिसकी तस्वीर लॉकेट बनर्जी ने लोकसभा के अंदर, संसद के अंदर बाकायदा जारी की थी, दिखाई थी मीडिया को। तो एक बड़ा मामला है, बड़ी चीजें हैं, बहुत सारे बड़े नाम सामने आने वाले हैं, यानी कि राजनीति के कई चेहरों से नकाब उतरने वाला है इस जाँच के बाद। आप ऐसा मत सोचिए, एक बड़ी बात है कि गृह मंत्री अगर इस पर अभी तक नहीं बोल रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि उनके पास कुछ है नहीं। गृह मंत्री दरअसल जो हमारे सूत्र बताते हैं वो ये कि गृह मंत्री दरअसल उस जाँच का इंतजार कर रहे हैं, उस जाँच की रिपोर्ट का जिसे स्पेशल सेल दिल्ली पुलिस का कर रहा है। उस सारी जाँच के आने के बाद गृह मंत्री अमित शाह संसद के अंदर बाकायदा एक एक करके उन सभी चेहरों से नकाब उतारेंगे जो चेहरे इस पूरी साजिश के अंदर शामिल थे और बहुत जल्दी कुछ ऐसे बड़े नाम सामने आएँगे जिन्होंने ऐसी देश के देश के जो मस्तिष्क पे, देश के मंदिर पे जो हमला करने की कोशिश की, सचमुच ये बहुत शर्मनाक था, लेकिन हमारे ही लोगों ने ऐसा काम किया, इसलिए हम और भी ज्यादा शर्मसार हैं। तो आने वाले दिनों में देखिएगा, इससे बहुत जल्दी इस पूरी साजिश से पर्दा उठने वाला है, इंतजार करते रहिएगा। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।